हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल NR Study में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे BACHELOR OF ARTS के IGNOU solve handwritten assignment का, जिसका सब्जेक्ट कोड है BHDG 173। ये अससाइनमेंट उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने BACHELOR OF ARTS में july 2022 और January 2023 Session में एडमिशन लिया है। आपको क्वेश्चन पेपर में छः क्वेश्चंस दिए गए हैं, सभी का वेटेज गिवन है, तो आप क्वेश्चन पेपर को एक बार अच्छे से रीड कर लें। हम आपके लिए ये अससाइनमेंट इसलिए लाए हैं ताकि आप इस अससाइनमेंट की मदद से अपना handwritten assignment बना पाएँ। handwritten assignment बनाते समय आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को पॉज कर कर भी लिख सकते हैं। इस अससाइनमेंट को बनाते समय हमने अससाइनमेंट क्वेश्चन पेपर की सभी गाइडलाइंस का ध्यान रखा है। अगर आप किसी भी अससाइनमेंट को बना रहे हैं तो अससाइनमेंट क्वेश्चन पेपर में दी गई सभी कंडीशंस को पढ़ लें, उसी के बाद अपना अससाइनमेंट बनाएं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जो इस कोर्स को कर रहे हैं। अगर आप में से कोई इस अससाइनमेंट की pdf को ख़रीदना चाहता है या किसी भी कोर्स के हैंड रिटन हार्ड कॉपी का ऑर्डर देना चाहता है, ऑनलाइन सबमिशन के लिए hand written scan pdf purchase करना चाहता है, तो वो हमें दिए गए whatsapp no पर contact कर सकता है। हम आपको बता देना चाहते हैं, हमारा चैनल पिछले तीन सालों से IGNOU assignment रिलेटेड वर्क कर रहा है और आप जैसे सभी स्टूडेंट्स को hand written hard copy provide कराते हैं जो किसी वजह से अपना अससाइनमेंट नहीं बना पाते किसी ज़रूरी काम के चलते। अगर आप ऑर्डर देना चाहते हैं तो हमें whatsapp no पर contact कर सकते हैं। इससे पहले हम अपने चैनल पर BAG से रिलेटेड काफ़ी सारे असाइनमेंट्स अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उन वीडियो को एक बार ज़रूर देखें ताकि आपकी अससाइनमेंट बनाने में मदद हो। उन सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो में किस अससाइनमेंट का सॉल्यूशन चाहते हैं, हम उसे अपने चैनल पर लाने की पूरी कोशिश करेंगे।
अब बात करें इस अससाइनमेंट को सबमिट करने के लास्ट डेट की, तो जिन स्टूडेंट्स ने july 2022 में एडमिशन लिया है उन्हें ये अससाइनमेंट 30 मार्च 2023 से पहले सबमिट करना है। और जो स्टूडेंट January 2023 Session में एडमिशन लेंगे उन्हें ये अससाइनमेंट 30 सितंबर 2023 से पहले सबमिट करना होगा। तो आप सभी स्टूडेंट्स लास्ट डेट को ध्यान में रखते हुए ही अपने अससाइनमेंट को तैयार करें ताकि बाद में आपको कोई परेशानी ना हो। ये वीडियो आपके लिए इसी तरह स्लो स्क्रॉल किया जा रहा है, तो आप सभी वीडियो पर बने रहें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ।